Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 22। तो ध्यान दीजिएगा। Shabana bought 16 dozen balls ball pens and sold them at a loss equal to SP of 8 ball pens. Find her loss percent. और दूसरा पूछा है कि S P बताइए of 1 dozen ball pens if she purchases these 16 dozen ball pens, means these 16 dozen ball pens for rupees 576 rupees. मतलब यहाँ क्या बोला है, Shabana क्या कर रही है कि 16 डजन ball pens खरीद रही है, मतलब 16 दर्जन, ठीक है, and sold them at a loss equal to, और उसे बेच देती है Loss करके, और Loss कितना होता है, Loss बराबर होता है S P of 8 ball pens, मतलब जितना सेलिंग प्राइस होगा 8 ball pens का उतना उसको Loss हो रहा है और उस Loss पे बेच देती है, ठीक है। तब बताना है कि Loss जो होगा तो परसेंटेज में Loss कितना होगा, Loss percent बताइए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर Loss percent निकालने के लिए सीपी और एसपी निकालना पड़ेगा, और सीपी और एसपी निकालेंगे तो हमारा फोकस ये होना चाहिए कि सीपी और एसपी निकालेंगे तो same number of, same number of ball pens का सीपी और एसपी निकालना है, ये ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि सेम नंबर ऑफ बॉल्स का यदि सीपी और एसपी निकालेंगे तभी आपका Loss percent निकल पाएगा। तो हम पहले ये तो निकालें कि सीपी और एसपी होगा क्या, अब सेम नंबर ऑफ बॉल्स का भी निकालना है, ये ध्यान में रखते, रखे रहना है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि Loss दिया हुआ है, ठीक है, तो Loss का फॉर्मूला लगा सकते हैं यहाँ पर डायरेक्टली। तो गिवन that लिख सकते हैं आप, given that, given that, uh, loss equal to दिया हुआ है S P ऑफ, मैंने selling price of 8 ball pens, तो 8 ball pens का जो सेलिंग प्राइस है उतना Loss हो रहा है, राइट। तो अब यहाँ पर हम जानते हैं कि Loss किसके बराबर होता है। Loss मीन्स जब Loss तभी होगा जब सीपी बड़ा होगा एसपी से, है कि नहीं। तो सीपी क्या कर रही है, मतलब कॉस्ट प्राइस क्या है इसका, तो कॉस्ट प्राइस वही होगा जो 16 डजन ball pens को खरीदने में लगा होगा। तो हम ये ले सकते हैं कि सीपी Loss का मतलब हो गया कि CP of, CP of 16 dozen, 16 dozen ball pens minus SP of 16 dozen ball pens, ball pens, okay. मतलब कि सीपी में से जब माइनस करेंगे एसपी तभी निकलेगा Loss, और ये Loss जो है ना वो दे दिया है कि Loss जो भी ये घटा करके, मतलब यहाँ पे माइनस करके जो भी आएगा वह आएगा SP of 8 ball pens, that's it, SP of eight ball pens. ठीक है, तो हमारा ये बन चुका है इक्वेशन। अब इसी को सॉल्व करके हम Find करना चाहेंगे सीपी और SP same number of ball pens का, ये याद रहे। तो करेंगे क्या, देखिए यहाँ पर एसपी यहाँ भी है और यहाँ भी है, राइट। तो इन दोनों को हम एक साथ ला सकते हैं और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर 16 डजन को हम लिख देंगे, थोड़ा सा यहाँ डजन को हटाना चाहते हैं तो डजन हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, 16 डजन मतलब क्या, 16 इंटू ट्वेल्व, 16 में यदि 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये डजन हट जाएगा और आएगा यहाँ पे 192 ball pens, राइट। तो हम it implies यहाँ पे लिख सकते हैं सीपी ऑफ 16 डजन, अच्छा यहाँ भी कन्वर्ट कर दीजिए, तो यहाँ पर यदि हम कन्वर्ट करेंगे तो CP of, CP of sixteen into twelve कर दीजिए यहाँ पर, तो मिल जाएगा आपको 192 ball pens. केवल हम ball pens का यूज कर सकते हैं यहाँ पे। इतना ball pens का जो सीपी होगा वह इक्वल होगा है एसपी यहाँ पर तो है ही, SP of 8 ball pens, और इसमें हम ऐड कर देंगे, प्लस कर देंगे, क्योंकि इसको हम ट्रांसपोज कर रहे हैं ना इधर, हम इसको अब ट्रांसपोज करके राइट साइड में ले जा रहे हैं, तो यहाँ माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस हो जाएगा SP of, SP of अब 16 डजन ball pens नहीं बल्कि 192 लिखेंगे यहाँ पर, 192 मतलब 12 से मल्टीप्लाई कर दिए हैं 16 में, तो आ गया 192 ball pens. अब यहाँ पर इन दोनों को हम ऐड कर सकते हैं, कैसे, SP of 8 ball pens है और ये है SP of 192 ball pens, तो दोनों को ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा SP of 200 ball pens, है कि नहीं। तो हम लिख सकते हैं SP of 200 ball pens, right. तो हमारा आ गया क्या, हमारा एक बन गया ऐसा इक्वेशन जिससे हम Find कर सकते हैं सीपी और एसपी। तो सीपी ऑफ लिखा है 192 ball pens equal to हो गया SP of 200 ball pens. तो हम इसी को मान लेंगे कि इन दोनों का जो प्राइस है वो इक्वल है, है कि नहीं। कह रहा है कि CP of 192 ball pens बराबर है SP of 200 ball pens के, तो इन दोनों को मान लेंगे कि मान लीजिए कि ये दोनों बराबर हैं एक्स रुपीज के, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेंगे let CP of 192 ball pens is equal to SP of 200 ball pens equal to x rupees. अब यहाँ पर हमने जब एक्स रुपीज मान लिया तो अब यहाँ पर CP of 192 ball pens equal to x rupees लिख सकते हैं और SP of 200 ball pens equal to x rupees लिख सकते हैं। तो यहाँ से आप same number of ball pens का सीपी और एसपी निकाल सकते हैं, निकाल सकती हो या सकते हैं, सकते हैं, ओके ठीक है। यहाँ पर करते हैं <laughs> तो क्या करेंगे, पहले यहाँ पर फर्स्ट वाले का CP of 192 ball pens और एक्स रुपीज को इक्वेट कर देंगे। तो so we get CP of 192 ball pens इक्वल टू मिलेगा एक्स रुपीज़ ठीक है? तो इट इम्प्लाइज यहाँ से मिल जाएगा CP of one ball pen एक बॉल पेन का जो सीपी होगा वो होगा एक्स अपान डिवाइड कर देंगे 192 से। अब ये आ गया हमारा एक बॉल पेन का सीपी अब निकालेंगे एक बॉल पेन का एसपी ठीक है? तो ये इसके आगे निकाल लेते हैं। कामा दे करके तो यहाँ पर मिल जाएगा हमें SP of 200 ball pens equal to है एक्स रुपीज़ तो इट इम्प्लाइज यहाँ पे मिलेगा S P of one ball pen इसको मिल जाएगा x upon two hundred rupees ठीक है? अब यहाँ पर हमें एस पी ऑफ़ एक बॉल पेन मिल गया और S P of C P of one ball pen मिल गया। तो अब यहाँ पर हम Loss percent निकाल सकते हैं। एक बात और ध्यान रखिए, ज़रूरी नहीं कि हम एक बॉल एक बॉल पेन का ही सीपी और एसपी निकालें। आप कितने भी नंबर ऑफ़ बॉल पेन्स का निकाल सकते हैं, जो भी निकालेंगे आप same number of ball pens का एसपी और सीपी निकालना होगा, ये ध्यान रहे। तो नाउ जो हमें एक्चुअल जो निकालना है फर्स्ट हर Loss percent हर Loss percent इक्वल हो जाएगा क्या? फॉर्मूला होता है CP minus SP upon CP multiplied by hundred. तो सीपी कितना है? सीपी आपका ये है x upon one hundred ninety two minus SP कितना है? X upon two hundred whole upon CP कितना है? X upon one hundred ninety two. अच्छा इंटू हंड्रेड भी है, ठीक है। अब यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं ऊपर और नीचे। तो यहाँ ऊपर सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, एलसीएम ले लेंगे यहाँ पर तो मिल जाएगा हमें one ninety two multiplied by two hundred. तो वन नाइन्टी टू से डिवाइड करेंगे तो टू हंड्रेड मिलेगा, टू हंड्रेड एक्स हो जाएगा यहाँ पे, माइनस टू हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो वन नाइन्टी टू मिलेगा, वन नाइन्टी टू से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स में तो क्या मिलेगा, वन नाइन्टी टू एक्स मिल जाएगा। इतना मिल गया होल अपान यहाँ मिल जाएगा एक्स अपान वन नाइन्टी टू, इसमें से कुछ करना नहीं है, इंटू हंड्रेड है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फोर चार बार ये ऊपर नीचे हो चुका है ना, जैसे ऊपर यहाँ पर ये इतना है, आ, तो मतलब जब भी ऐसा रहता तो क्या करते हैं यहाँ पर A upon B upon C upon D, मान लीजिए ऐसा रहता है तो हम नीचे वाले को ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करते हैं और बीच वाले को बीच वाले से, और नीचे और ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करने के बाद हम ऐसा लिख देते हैं न्यूमरेटर में, और बीच वाले को मल्टीप्लाई करने के बाद डिनोमिनेटर में लिख देते हैं।
ठीक है, मतलब ऐसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसका मतलब कि नीचे वाला जो है बीच वाले से यहाँ से कैंसिल आउट हो सकता है और सी जो है ए से कैंसिल आउट हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर भी हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, जैसे कि 192 को कर सकते हैं इससे, और एक्स को हम ऊपर वाले से कर पाएंगे जब माइनस करके निकालेंगे तो। यहाँ पर क्या आएगा, 200 माइनस 192 क्या आएगा, 4 आएगा, सॉरी यहाँ पर आएगा eight, eight x upon two hundred बचा यहाँ पे, होल अपान यहाँ पर बचा एक्स अपान वन। तो अब जो है यहाँ पर देखिए एक्स से ये एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा और हम 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 8 में तो 8 ही रहेगा और इंटू हंड्रेड है यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाएगा 8 अपान, और यहाँ पर देखिए बीच में मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो two hundred into two hundred into यहाँ पे 1 बचा है तो 200 बचेगा यहाँ पर इंटू हंड्रेड। देखिए अब जीरो जीरो कैंसिल हो गया 200 से, और टू हंड्रेड टू और टू फोर जा एट, मतलब आ गया यहाँ पर Loss कितना आ गया 4%। तो 4% का इनको Loss हो गया है और यही आपका आंसर है फर्स्ट वाले का। तो सेकंड वाले का हमें इसे इरेज करना पड़ेगा, तो आप इसे नोट कर लीजिए। मैं अभी बस पाँच, सॉरी दो सेकंड के लिए रुकता हूँ। तो अब हम कर देते हैं इसको इरेज। यहाँ पर बस याद रखना इसमें यही कि 4% का Loss हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर तो हम इसको कर दे रहे हैं यहाँ से इरेज। उसके बाद हम सेकंड वाले का सॉल्व करेंगे। ओके, यही 4% आपको याद रखना है। तो चलिए यहाँ से हम सॉल्व करते हैं। तो कह रहा है कि S P बताइए, S P of 1 dozen ball pens का क्या होगा if she purchases these 16 dozen ball pens for rupees 576। अब यहाँ पर दे दिया है सीपी दे दिया है, CP of 16 dozen ball pens is equal to 576। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे कि सेकेंड में क्या दिया हुआ है, गिवन है, given that CP of purchase मतलब क्या, खरीदना होता है, ठीक है। तो सीपी ही दिया हुआ है यहाँ पे, तो CP of 16 dozen, 16 dozen ball pens pounds equal to 576 rupees. अब यहाँ पर देखिएगा इसको हम लिख सकते हैं नंबर्स में, तो सीपी ऑफ इसका मतलब हो गया 16 into twelve, 16 into twelve ball pens, मतलब कि ये कितना आएगा 192 आएगा, 192 ball pens. खैर हम इसको इतना ही रहने तो सही रहेगा। अ, 16 into twelve ball pens equal to 576 रुपीज़। हमें क्या करना है, देखिए निकालना है S P कितने का, एक डजन ball pens का, मतलब कि 12 ball pens का। केवल हमें निकालना है 12 ball pens का क्या, S P। तो हमें क्या करना पड़ेगा, C P निकालना पड़ेगा 12 ball pens का ओनली। तो यहाँ पर हम 12 ball pens का कैसे निकालेंगे, C P of 16 into twelve ball pens का दिया हुआ है 576, तो यहाँ पर 16 से डिवाइड कर देंगे बोथ साइड्स में, तो ये 16 कैंसिल आउट हो जाएगा इधर से और इधर भी कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मिल जाएगा हमें 12 ball pens का C P। तो C P of यहाँ लिख देंगे 12 ball pens equal to 16 से डिवाइड कर देंगे इधर भी, तो मिल जाएगा 576 अपान 16। अब यहाँ पे हम कैंसिल आउट करेंगे, 16 जा 16, 16 16 थ्री जा 48, 48 एंड 2 9 96 हो जाएगा, 16 सिक्स जा 96 होता है, तो हो जाएगा 36 रुपीज़। तो हमारा ये निकल गया CP of 12 ball pens 36 rupees, ठीक है। अब यहाँ पर करना क्या है, हमें निकालना है SP of one dozen ball pens. तो हम जानते हैं कि जब सीपी पता हो, सीपी पता हो और Loss percent पता हो, क्योंकि हमें पता है Loss percent कितना है 4%। इस केस में जो भी यहाँ पे हो रहा है उस केस में कितना Loss percent, 4% है। तो इस 4% का यूज करके Loss percent और सीपी, सीपी का यूज करके हम निकाल सकते हैं एसपी। तो यहाँ पे लिख सकते हैं so SP of one dozen ball pens is equal to हो जाएगा CP of one dozen ball pens, CP of one dozen, CP जितना होगा वो फिर मल्टीप्लाइड बाई क्या होता है hundred minus loss, hundred minus loss percent upon hundred, formula यही होता है ना। तो हम निकालेंगे यहाँ पे SP of one dozen ball pens is equal to हो जाएगा CP of one dozen ball pens कितना है, तो CP of 12 ball pens मतलब कि वन डजन ball pens होता है, ये, ये दिया हुआ है 36, यहाँ यूज करेंगे 36 मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा 100 माइनस और Loss percent है आपका 4% अपान 100, ठीक है। यहाँ मिल जाएगा 36 मल्टीप्लाइड बाई यहाँ मिल जाएगा 96 अपान 100। अब यहाँ मल्टीप्लाई करके हमें 100 से बस डिवाइड करना है, तो 96 में करेंगे 36 से मल्टीप्लाई तो हो जाएगा सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स का six, three carry over and six three जा एटीन एंड नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, तो एट फोर ट्वेल्व का two five one six one seven. Okay okay, तो यहाँ पर हो गया सेवेंटी टू, सेवेंटी टू और थ्री कितना हो गया सेवेंटी फाइव हो गया, सेवेंटी फाइव का फाइव हो जाएगा, सेवेंटी फाइव का फाइव हो जाएगा और सेवन कैरी ओवर, थ्री नाइन जा, थ्री नाइन जा twenty seven, twenty seven and seven thirty four, मतलब आएगा इतना, इसकी वैल्यू आ जाएगी three thousand four hundred fifty six upon hundred. अब हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल दो प्लस पर लग जाएगा बस, तो यहाँ पे आ जाएगा thirty four point fifty six rupees. तो ये हो गया आपका S P of one dozen ball pens and this is your second answer. First answer क्या था, ये four percent loss. Thank you so much for watching. तो लाइक कर दीजिए, तो शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट में जरूर लिखेगा। और एक बात और बताना चाहता हूँ आपको, यदि आप फेसबुक पर फॉलो करना चाहते हैं तो फेसबुक मेरा ये पेज है Math Solutions Foundation, और एक ग्रुप भी है, तो उस ग्रुप में आकर के आप जो है मेंबर बन सकते हैं, ताकि मैं यदि कभी भी आपको लाइव उसमें फेसबुक पर यदि आपको कभी मुझसे इंटरेक्ट होना हो तो मैं बिल्कुल लाइव रह सकता हूँ वहाँ पे। जैसे कि बहुत लोगों को मैथ में क्या होती है ना, प्रॉब्लम होती है, जैसे कि वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करने की, और, और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट जैसे होते हैं, तो मैं वहाँ पे आपको बता सकता हूँ। कभी संडे संडे को मैं वहाँ पे क्लास ले सकता हूँ, लाइव क्लास, ओके। मतलब ऐसे केवल बातचीत कर सकता हूँ और आपके मोटिवेशंस भी कर सकता हूँ, जैसे कि कोई भी तरह की आपकी पढ़ने की दिक्कत है, या फिर ऐसा लग रहा है कि पता नहीं मैं पढ़ नहीं पा रहा, या फिर कुछ प्रॉब्लम है ऐसा विशेष तरह का, तो आप उस ग्रुप में जाकर के अटैच हो सकते हैं। और मेरा ट्विटर पर भी मेरा आईडी है, वो इसी नाम से है, Math Solution Foundation, ओके। और इंस्टाग्राम पर भी इसी नाम से Math Solutions Foundation, आप सर्च करके देख सकते हैं और वहाँ पे जाकर के भी मेंबर बन सकते हैं और मेरे साथ जुड़ सकते हैं। Thank you so much, bye.